Hello friends, welcome to my YouTube channel और आप देख रहे हैं pushp k process और मैं हूं पुष्प। फ्रेंड, आज हम बात करेंगे bodh dharm ke baare mein। तो इससे जुड़े हुए टोटल 25 क्वेश्चन मैंने अपलोड किए हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहे ताकि आपको आने वाले एग्जाम में इस क्वेश्चन से मदद मिल सके। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं वीडियो को और स्टार्ट करते हैं bodh dharm ke baare mein जानकारी। तो फ्रेंड, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। चलिए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, bodh dharm के संस्थापक कौन है? तो bodh dharm के जो संस्थापक है वो गौतम बुद्ध हैं। दूसरा क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? तो लाइट ऑफ एशिया जो कहा जाता है वो गौतम बुद्ध को कहा जाता है। चौथा क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। फ्रेंड, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, इनके पिता का नाम क्या था? तो इनके पिता का जो नाम था वो शुद्धोधन था, जो क्या थे? जो शाक्य गण के मुखिया थे। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था, जो शाक्य गण के मुखिया थे। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध की माताजी का नाम क्या है? तो बुद्ध की माताजी का नाम माया देवी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे याद कर ले। फ्रेंड, इनकी सौतेली माँ का नाम क्या था? तो इनकी सौतेली माँ का नाम गौतमी था और जो इनका लालन पोषण हुआ था इनके द्वारा ही हुआ था। माया देवी की मृत्यु इनके जन्म के सात दिन के बाद हो गई थी, तो इनका लालन पोषण गौतमी के द्वारा हुआ था। फ्रेंड, आठवां क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। जब इन्होंने ज्ञान की प्राप्ति कर ली थी तब इनका नाम बुद्ध पड़ा था। फ्रेंड, बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। इनका विवाह जो है वो सोलह वर्ष की आयु में हो गया था। गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम क्या है? तो गौतम बुद्ध के जो पुत्र थे वो राहुल थे। फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, bodh dharm में सपूत, bodh dharm में स्तूप किसका प्रतीक माना जाता है? तो bodh dharm में स्तूप जो है वो मृत्यु का प्रतीक, प्रतीक माना जाता है। तो फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, bodh dharm में पीपल किसका प्रतीक माना जाता है? तो bodh dharm में पीपल जो है वो ज्ञान का प्रतीक माना जाता है, क्योंकि बुद्ध भगवान ने पीपल वृक्ष के नीचे ही ज्ञान की प्राप्ति की थी। फ्रेंड, बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, बौद्ध बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में घर को छोड़ दिया था? बुद्ध ने कितने वर्ष की अवस्था में अपने घर को त्याग दिया था? तो वो था अवस्था उनतीस वर्ष। उनतीस वर्ष में इन्होंने अपने घर को छोड़ दिया था।
फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के गृह त्याग को क्या कहा गया उस समय? तो बुद्ध के गृह त्याग को महाविनिष्क्रमण कहा गया था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये एग्जाम में रिपीट होता है। तो बुद्ध, अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रथम गुरु कौन थे? तो बुद्ध के जो प्रथम गुरु थे वो अलार कलाम थे। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके प्रथम गुरु थे, इनसे शिक्षा ली थी वैशाली में बुद्ध। और अगला क्वेश्चन है, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति जो है वो वैशाख पूर्णिमा में निरंजना फल्गु नदी के किनारे हुई थी, जो पीपल वृक्ष के नीचे। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश जो है वो सारनाथ में दिया था, सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया था। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रथम उपदेश को क्या कहा गया? तो बुद्ध के प्रथम उपदेश को धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया था। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? तो बुद्ध ने अपना उपदेश जो है वो पाली भाषा में दिए थे। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के प्रमुख अनुयायी शासक कौन थे? बुद्ध के प्रमुख अनुयायी शासक जो थे वो बिंबिसार थे, प्रसेनजीत थे और उदयन थे। इसमें कि बिंबिसार ज़्यादा मुख्य माना जाता है। फ्रेंड, बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के त्रिरत्न क्या है? और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बुद्ध के त्रिरत्न क्या है? इसका उत्तर है बुद्ध, धम्म और संघ। इसके त्रिरत्न है बुद्ध, धम्म और संघ। अगला क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई थी? तो प्रथम बौद्ध संगति जो है वो राजगृह में हुई थी, चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म और जैन धर्म में समानता किस चीज में है? तो वो है अनिश्वरवाद में। अनिश्वरवाद के संबंध में इन दोनों धर्म में क्या है समानता। अनिश्वरवाद का मतलब होता है कि आत्मा में विश्वास नहीं रखना, ये दोनों धर्म में माना जाता है। ये दोनों धर्म में पूर्ण जन्म की बात मानी जाती है। फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण किस शैली में हुआ था? तो सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण जो है वो गंधार शैली में हुआ था, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जो पहला बुद्ध मूर्ति का निर्माण हुआ था वो मथुरा शैली में हुआ था, लेकिन अधिकतर यानी सर्वाधिक बुद्ध मूर्तियों का निर्माण जो है वो गंधार शैली में ही हुआ है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बुद्ध की मृत्यु कब और कहाँ हुई थी? तो बुद्ध की मृत्यु जो है वो चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हो गई थी कुशीनारा में। ये जो कुशीनारा है ये उत्तर प्रदेश में पड़ता है। तो फ्रेंड, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। फ्रेंड, अगर वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। और फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।